नमस्कार दोस्तों, Target Board के यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम लोग इस वीडियो में Bihar Board के तरफ से जो ऑफिशियली रूप से मॉडल पेपर जारी किया गया है, उसी मॉडल पेपर में से हम लोग आज विज्ञान के मॉडल पेपर को देखेंगे, जिसमें कुल 40 objective question दिए गए हैं और इन सभी objective question को हम इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं और आपको बारी बारी से एक एक क्वेश्चन का आंसर बताते हैं। आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको जितने सारे भी क्वेश्चन बताएंगे, कुल चालीस क्वेश्चन, सभी क्वेश्चन Bihar Board परीक्षा 2021 के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे। और आप सभी लोग जानते भी होंगे कि Bihar Board की तरफ से इस बार साफ तौर से कहा गया है कि अधिकांश क्वेश्चन मॉडल पेपर से ही रहेंगे, इसलिए आप लोगों को मॉडल पेपर जरूर देखना चाहिए, क्योंकि 2021 परीक्षा में यहाँ से प्रश्न जरूर आएंगे। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं और आपको बारी बारी से एक एक क्वेश्चन का आंसर बताते हैं। तो सबसे पहला नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम होते हैं? प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम होते हैं? ऑप्शन है एक होता है कि दो होता है कि तीन होता है कि चार होता है। तो बताइए पहला का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो पहला का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि प्रकाश के अपवर्तन के दो नियम होता है। चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे कि प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम होते हैं। ठीक है, प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम होते हैं? ऑप्शन है एक होता है कि दो होता है कि तीन होता है कि चार होता है। तो बताइए दूसरा का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो दूसरा का भी बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि प्रकाश के परावर्तन के दो नियम होते हैं। इसे एक बात आप लोग ध्यान रखिएगा कि या तो प्रकाश का परावर्तन रहे या तो प्रकाश का अपवर्तन रहे, दोनों का सिर्फ और सिर्फ दो नियम होता है। प्रकाश के अपवर्तन का भी दो नियम और प्रकाश के परावर्तन का भी दो नियम। दोनों क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, लेकिन एग्जाम के व्यू से दोनों क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए अब अगला नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, सरल सूक्ष्मदर्शी में किसका उपयोग होता है? सरल सूक्ष्मदर्शी में किसका उपयोग होता है? अवतल दर्पण का होता है कि उत्तल दर्पण का होता है कि अवतल लेंस का होता है कि उत्तल लेंस का होता है? तो बताइए तीसरा का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा सरल सूक्ष्मदर्शी में उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। कौन से लेंस का? तो उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। तीन का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, जो नेत्र निकट की वस्तु को साफ नहीं देख सकता उस नेत्र में होता है। बताइए चौथा का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जो नेत्र निकट की वस्तु को साफ नहीं देख सकता उस नेत्र में कौन सा दोष होता है? दूरदृष्टि दोष होता है कि निकट दृष्टि दोष होता है कि जरा दृष्टि दोष होता है कि वर्णांधता होता है? तो बताइए चौथा का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो हम आपको बताए थे नेत्र वाले चैप्टर में कि जो नेत्र निकट की वस्तु को साफ नहीं देख सकता उसमें दूरदृष्टि दोष होता है। जो नेत्र निकट की वस्तु को साफ नहीं देख सकता उसमें दूरदृष्टि दोष, और जो दूर की वस्तु को साफ नहीं देख सकता उसमें निकट दृष्टि दोष, उल्टा यहाँ पर होता है। चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, मानव नेत्र में किस प्रकार का लेंस होता है? बताइए मानव नेत्र में किस प्रकार का लेंस होता है? ऑप्शन ए है कि किसी प्रकार का लेंस नहीं होता है, बी नंबर ऑप्शन है कि अवतल लेंस होता है, सी है उत्तल लेंस होता है और डी है कि उत्तल दर्पण होता है। तो बताइए पांचवा का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो हम आपको बताए हैं कि मानव नेत्र में उत्तल लेंस होता है, इसलिए पाँच का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। मानव नेत्र में कौन सा लेंस होता है? उत्तल लेंस होता है। चलिए छठा नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, मानव नेत्र वस्तु का प्रतिबिंब निम्न में से किस भाग पर बनाता है? क्वेश्चन कहने का मतलब हुआ कि मानव नेत्र में किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब आंख के कौन से भाग पर बनता है? ऑप्शन है कि कॉर्निया पर बनता है, कि आइरिस पर बनता है, कि रेटिना पर बनता है, कि आंखों की जो पुतली होती है वह पुतली पर बनता है। तो बताइए छठा का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा, मानव नेत्र में किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब आंख के रेटिना पर बनता है। छठा का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। कहाँ पर प्रतिबिंब बनता है? तो आंख के रेटिना पर। चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे, लघु पतन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान होता है। लघु पतन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान क्या होता है? अधिकतम होता है, यानी कि बहुत अधिक होता है, कि बहुत कम होता है, कि तीन एम्पियर होता है, कि चार एम्पियर होता है। तो बताइए सातवां का सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो सात का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि लघु पतन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान अधिकतम होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा बहुत अधिक। जो बहुत अधिक लिखा हुआ है इसके जगह पर अधिकतम भी ऑप्शन रह सकता है। ठीक है, अधिकतम होता है कि न्यूनतम होता है, तो आपको लगाना है अधिकतम होता है। चलिए आठवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे। तो क्वेश्चन कह रहा है कि किसी बल्ब से 220 वोल्ट पर 2 एम्पियर की धारा प्रवाहित होता है। ठीक है, कोई बल्ब है जिससे 220 वोल्ट पर 2 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रहा है, तो फिलामेंट का प्रतिरोध कितना होगा? जो बल्ब का फिलामेंट होता है उसका प्रतिरोध पूछा जा रहा है। तो बताइए 220 वोल्ट पर 2 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है तो फिलामेंट का प्रतिरोध कितना होगा? आठ का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ए है पचपन ओम, की बी है 110 ओम, सी है 220 ओम और डी है 440 ओम। तो बताइए आठ का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो आठ का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। 220 वोल्ट पर यदि 2 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है तो फिलामेंट का प्रतिरोध सीधे 220 का आधा कर देंगे तो कितना हो जाएगा? 110 ओम हो जाएगा। चलिए नौवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि आर ओम प्रतिरोध वाले इन प्रतिरोधों का समांतर क्रम में जोड़ने पर तुल्य प्रतिरोध कितना होगा? देखिए या तो बाहर रहे या तो प्रतिरोध रहे, उसको दो क्रम में जोड़ा जाता है, एक होता है समांतर क्रम और एक होता है श्रेणी क्रम में, आप लोग जानते होंगे। तो बताइए यहाँ पर पूछ रहा है कि आर ओम प्रतिरोध वाले इन प्रतिरोधों का समांतर क्रम में जोड़ने पर तुल्य प्रतिरोध कितना होगा? ऑप्शन है एन इंटू आर होगा, कि बी है एन बटे आर होगा, कि सी है आर बटे एन होगा, कि डी है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए नौ का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा आर ओम प्रतिरोध वाले एन प्रतिरोधों का समांतर क्रम में यदि जोड़ा जाए तो तुल्य प्रतिरोध एन इंटू आर होता है। नौ का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए दसवां नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, विद्युत धारा की प्रबलता का एसआई मात्रक क्या होता है? विद्युत धारा की प्रबलता का एसआई मात्रक क्या होता है? एम्पियर होता है कि वोल्ट होता है कि ओम होता है कि जूल होता है? बताइए दस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो दस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, विद्युत धारा की प्रबलता का एसआई मात्रक एम्पियर होता है। अब चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। धारा मापने के यंत्र को कहते हैं। धारा कहने का मतलब यहाँ पर विद्युत धारा है कि विद्युत धारा मापने के यंत्र को कहते हैं, जो कि हर एक घरों में लगा हुआ होता है, जिसको आप लोग बोलचाल की भाषा में मीटर कहते हैं। तो बताइए, वो जो मीटर होता है उसका असली नाम क्या होता है? उसके वो जो यंत्र होता है उस यंत्र का क्या नाम होता है? अमीटर होता है कि वोल्टमीटर होता है कि कुलाम होता है कि एम्पियर होता है? तो ग्यारह का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा बताइए। तो ग्यारह का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि धारा मापने के यंत्र को अमीटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अमीटर बोलते हैं। अब चलिए बारह नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। तो क्वेश्चन कह रहा है कि प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? ठीक है, जो प्रतिरोध होता है उस प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? ऑप्शन है कि कुलाम होता है, कि एम्पियर होता है, कि ओम होता है, कि जूल होता है। तो बारह का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा, प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम होता है। यदि ओम का संकेत पूछ दिया जाए तो ओम का संकेत इस प्रकार से होता है। ठीक है, तो प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? ओम होता है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर तेरह। तो क्वेश्चन कह रहा है कि पवन विद्युत जनित्र में पवन की चाल कम से कम कितनी होनी चाहिए? पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा होना चाहिए कि 150 किलोमीटर प्रति घंटा होना चाहिए कि डेढ़ किलोमीटर प्रति घंटा होना चाहिए कि 1500 किलोमीटर प्रति घंटा होना चाहिए? तो बताइए तेरह का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा कि जो वायु से जो बिजली का निर्माण होता है उसमें वायु की जो गति होती है वह कम से कम कितना होना चाहिए? तो बताइए कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा उसमें वायु की गति कम से कम पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा होना चाहिए, तभी बिजली का निर्माण हो सकता है। तो तेरह का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन बायोगैस ईंधन का स्रोत नहीं है? बायोगैस ईंधन का स्रोत नहीं है जिससे कि बायोगैस नहीं बनाया जा सकता है। तो बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा? लकड़ी से कि गोबर गैस से कि नाभिकीय ऊर्जा से कि कोयला से? तो चौदह का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा चौदह का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि नाभिकीय ऊर्जा जो है वह बायोगैस ईंधन का स्रोत नहीं है। चौदह का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि ऊर्जा का सबसे अधिक प्रत्यक्ष एवं विशाल स्रोत क्या है? ऊर्जा का सबसे अधिक प्रत्यक्ष एवं विशाल स्रोत क्या है? कोयला है कि बिजली है कि सूरज है कि परमाणु बम है? तो बताइए पंद्रह का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा ऊर्जा का सबसे प्रत्यक्ष एवं विशाल स्रोत सूरज है, ठीक है, जो कि सौर ऊर्जा के रूप में इससे ऊर्जा का निर्माण होता है। तो सूर्य का सबसे प्रत्यक्ष एवं विशाल स्रोत क्या है? तो सूरज हो जाएगा। चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। C U O plus H two जो कि रिएक्शन करता है तो बनता है C U plus H two O. तो पूछ रहा है कि यह किस प्रकार की अभिक्रिया है, ठीक है। C U O plus H two तो हो गया C U plus H two O, तो किस प्रकार की अभिक्रिया है? उपचयन अभिक्रिया है कि अपचयन है कि उदासीनीकरण है कि रेडॉक्स अभिक्रिया है? तो बताइए सोलह का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा इस समीकरण को कि C U O plus H two से होता है C U plus H two O, यह एक प्रकार का अपचयन अभिक्रिया है, ठीक है। आपको कंफ्यूज उपचयन और अपचयन में कंफ्यूज नहीं करना है, यह जो अभिक्रिया है यह अपचयन अभिक्रिया है। चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण से बने यौगिक कहलाते हैं। इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण से बने यौगिक क्या कहलाते हैं? सहसंयोजी कहलाते हैं कि विद्युत संयोजी कहलाते हैं? वैद्युत संयोजी, ठीक है, बी नंबर ऑप्शन है वैद्युत संयोजी कहलाते हैं, सी है कार्बनिक कहलाते हैं और डी है कोई नहीं। तो बताइए सत्रह का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो आप लोग ध्यान रखिएगा, इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण से बने यौगिक को वैद्युत संयोजी कहते हैं। क्या कहते हैं? तो वैद्युत संयोजी कहते हैं। सत्रह का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अठारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि सोडियम की परमाणु संख्या कितनी होती है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, लेकिन हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है कि सोडियम की परमाणु संख्या कितनी होती है, बताइए। सोडियम के बारे में ज़्यादा पूछा जाता है। तो बताइए अठारह का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? सोडियम की परमाणु संख्या कितनी होती है? दस होता है कि ग्यारह होता है कि बारह होता है कि तेरह होता है? तो अठारह का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा सोडियम का ग्यारह होता है। सोडियम का परमाणु संख्या कितना होता है? ग्यारह होता है। चलिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन, बेकिंग पाउडर का अनुसूत्र क्या होता है? बेकिंग पाउडर का अनुसूत्र क्या होता है? ऑप्शन है N A two C O three होता है कि सी ए सी ओ थ्री होता है कि N A H C O three होता है कि N A N O three होता है। तो बताइए उन्नीस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा बेकिंग पाउडर का अनुसूत्र होता है N A H C O three, N A H C O three, ठीक है, उन्नीस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए बीसवां नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्न में से कौन विजातीय यौगिक है? बीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्न निम्नलिखित में से कौन विजातीय यौगिक है? चूना पत्थर हो जाएगा कि खड़िया हो जाएगा कि संगमरमर हो जाएगा कि प्लास्टर ऑफ पेरिस हो जाएगा? तो बताइए निम्नलिखित में से कौन विजातीय यौगिक है? तो ध्यान रखिएगा प्लास्टर ऑफ पेरिस जो होता है वह निम्नलिखित में से विजातीय यौगिक हो जाएगा। चूना पत्थर, खड़िया, संगमरमर और प्लास्टर ऑफ पेरिस में से प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है वह विजातीय यौगिक है। चलिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से पीएच का कौन सा मान क्षारक विलयन का मान देता है? ठीक है, पीएच विलयन का कौन सा मान क्षारक विलयन का मान देता है? ऑप्शन है दो कि सात कि छः कि तेरह। तो बताइए इक्कीस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो इक्कीस का तेरह इक्कीस का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा तेरह। निम्नलिखित में से पीएच का कौन सा मान क्षारक विलयन देता है? तो यह ऑप्शन डी हो जाएगा तेरह। यदि सात से कम रहता है तो वह अम्लीय होता है, सात से अधिक रहता है तो क्षारीय होता है, और यदि सात रहता है तो वह उदासीन होता है। चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि पीतल है, तो बताइए पीतल क्या है? एक धातु है कि अधातु है कि मिश्र धातु है कि उपधातु है? तो बाईस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा पीतल एक मिश्र धातु है जो कि दो या दो से अधिक धातुओं के मेल से बनता है, इसलिए पीतल क्या है? मिश्र धातु है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखेंगे तेईस, निम्नलिखित में से कौन आयनिक यौगिक है?
निम्नलिखित में से कौन आयनिक यौगिक है? सी एच फोर की सी ओ टू की सी एस सी एल टू की एन एच थ्री। तो बताइए इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? यहाँ पर जो चार ऑप्शन दिए गए हैं, इन चारों में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो कि आयनिक यौगिक है? तो बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ध्यान रखिएगा सी एस सी एल टू जो होता है वह आयनिक यौगिक होता है। तो तेईस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्न में से कौन सा पदार्थ ऑक्सीजन के संयोग नहीं करता है? निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ है जो कि ऑक्सीजन से संयोग नहीं करता है? तांबा हो जाएगा कि गोल्ड हो जाएगा कि जिंक हो जाएगा कि पोटासियम हो जाएगा? तो चौबीस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा जो गोल्ड यानी कि जो सोना होता है वह ऑक्सीजन से संयोग नहीं करता है। चौबीस का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए पच्चीसवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि सरलतम हाइड्रोकार्बन है। सरलतम हाइड्रोकार्बन इनमें से कौन सा है? यहाँ पर चार ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन है मीथेन, इथेन, सी है प्रोपेन और डी है ब्यूटेन। तो बताइए सरलतम हाइड्रोकार्बन इनमें से कौन सा है? पच्चीस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा जो मीथेन होता है वह सरलतम हाइड्रोकार्बन होता है। पच्चीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए छब्बीस नंबर क्वेश्चन है कि कार्बन हाइड्रोजन से संयोग करके क्या बनाता है? कार्बन हाइड्रोजन से यानी कि सी सी होता है जो कार्बन का संकेत होता है और हाइड्रोजन का होता है एच टू। तो बताइए कार्बन हाइड्रोजन से संयोग करके क्या बनाता है? आयनिक यौगिक बनाता है कि हाइड्रोकार्बन बनाता है कि हेलोजन बनाता है कि अम्लराज बनाता है? तो 26 का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, नाम से ही यहाँ पर आंसर का पता चल रहा है। कार्बन और हाइड्रोजन यदि दोनों को मिला देंगे, दोनों का संयोग करा देंगे तो क्या बनेगा? हाइड्रोकार्बन बन जाएगा। 26 का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए 27 नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, वायुमंडल में सी ओ टू गैस की उपस्थिति कितना प्रतिशत है? सी ओ टू कहने का मतलब कार्बन डाइऑक्साइड होता है। तो बताइए वायुमंडल में सी ओ टू गैस की उपस्थिति कितना है? जीरो पॉइंट जीरो वन प्रतिशत है कि जीरो पॉइंट जीरो फाइव प्रतिशत है कि जीरो पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत है कि जीरो पॉइंट जीरो दो प्रतिशत है? तो बताइए कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? सत्ताईस का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ध्यान रखिएगा वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड गैस की उपस्थिति जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत है। सत्ताईस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। कितना प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड है? तो जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत। चलिए अब अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। तो अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि ओजोन के एक अणु में ऑक्सीजन की परमाणुओं की संख्या कितनी होती है? ओजोन के एक अणु में ऑक्सीजन के परमाणुओं की संख्या कितनी होती है? देखिए सबसे पहले ओजोन को इस प्रकार से लिखते हैं ओ थ्री, ठीक है। ऑक्सीजन का मतलब होता है ओ थ्री। तो देखिए ऑक्सीजन के एक अणु में परमाणु की कितनी संख्या है? तो तीन संख्या है, ओ थ्री लिखाता है। तो ओ थ्री कहने का मतलब हुआ कि ऑक्सीजन के एक अणु में परमाणुओं की तीन संख्या होती है, इसलिए अट्ठाईस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए उनतीस नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, आवर्त सारणी में कितने आवर्त होते हैं? आवर्त सारणी आप लोग देखे होंगे केमिस्ट्री में, तो बताइए आवर्त सारणी में कितने आवर्त होते हैं? पांच आवर्त होते हैं कि छः आवर्त होते हैं कि सात आवर्त होते हैं कि आठ आवर्त होते हैं? उनतीस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा आवर्त सारणी में सात आवर्त होते हैं। उनतीस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। आप लोग जो आवर्त सारणी का चार्ट होता है उसमें से देख लीजिएगा, आवर्त सारणी में कुल सात आवर्त होते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर देखेंगे तीस, हीलियम कैसा तत्व है?
हीलियम कैसा तत्व है? अक्रिय है कि बी नंबर ऑप्शन है, क्रियाशील तत्व है कि सी है सक्रिय है कि डी है उदासीन है? तो बताइए तीस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? हीलियम कैसा तत्व है? तो ध्यान रखिएगा हीलियम अक्रिय तत्व है। कैसा तत्व है? तो हीलियम अक्रिय तत्व है। चलिए इकतीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा बताइए? ऑक्सीजन है। ऑक्सीजन क्या है? एक प्रकार का वसा है कि एंजाइम है कि हार्मोन है कि कार्बोहाइड्रेट है? तो इकतीस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा बताइए? ऑक्सीजन क्या है? तो ध्यान रखिएगा ऑक्सीजन एक प्रकार का हार्मोन है। इकतीस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। ऑक्सीजन क्या है? तो एक प्रकार का हार्मोन है। चलिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। मनुष्य में वृक्क संबंधित है। मनुष्य में जो वृक्क होता है वह संबंधित है, किससे संबंधित है? पोषण से संबंधित है कि श्वसन से संबंधित है कि उत्सर्जन से संबंधित है कि परिवहन से संबंधित है? तो बताइए बत्तीस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा मनुष्य में जो वृक्क होता है वह उत्सर्जन से संबंधित होता है। उत्सर्जन कहने का मतलब कि जो शरीर से मल मूत्र बाहर निकाला जाता है उसमें वृक्क संबंधित होता है, वृक्क के द्वारा ही बाहर निकाला जाता है, इसलिए मनुष्य में वृक्क संबंधित है उत्सर्जन से। अब तैंतीस नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, मानव में डायलिसिस थैली होती है। तो बताइए मानव में डायलिसिस थैली जो होती है वह कौन सी होती है? नेफ्रॉन होती है कि न्यूरॉन होती है कि माइटोकॉन्ड्रिया है कि कोई नहीं? तो बताइए तैंतीस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा तैंतीस का ए नंबर ऑप्शन सही होगा कि मानव में जो डायलिसिस थैली है वह नेफ्रॉन होता है। तैंतीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? भोजन का भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? उपचयन अभिक्रिया है कि संयोजन है कि अपचयन है कि विस्थापन अभिक्रिया है? तो ध्यान रखिएगा चौंतीस नंबर क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा, भोजन का पचना उपचयन अभिक्रिया है। आप लोग ध्यान रखिएगा ऊपर में भी हम आपको एक एग्जाम्पल बताए थे उपचयन और अपचयन का। तो ध्यान रखिएगा भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो उपचयन अभिक्रिया है। चलिए पैंतीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, मुकुलन द्वारा प्रजनन किसमें होता है? मुकुलन द्वारा जो प्रजनन होता है वह किसमें होता है? अमीबा में होता है कि ईस्ट में होता है कि मलेरिया में होता है कि पैरामीशियम में होता है? तो पैंतीस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा पैंतीस का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि मुकुलन द्वारा प्रजनन ईस्ट में होता है। ठीक है, यह सारे जीव जो होते हैं, अमीबा हो गया, पैरामीशियम हो गया, ईस्ट हो गया, सारे एक कोशिकीय जीव होते हैं। तो एक कोशिकीय जीव में जो ईस्ट होता है उसमें जो प्रजनन होता है वह मुकुलन द्वारा होता है, ध्यान रखिएगा ईस्ट में। अब चलिए छत्तीस नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, फूलों में नर प्रजनन अंग होता है। फूलों में नर प्रजनन अंग कौन सा होता है? पुंकेसर होता है कि अंडप होता है कि वर्तिकाग्र होता है कि वर्तिका होता है? तो बताइए छत्तीस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? फूलों में नर प्रजनन अंग होता है, तो छत्तीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि फूलों में जो नर प्रजनन अंग होता है उसे पुंकेसर बोला जाता है। छत्तीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि गुणसूत्र बने होते हैं। बताइए गुणसूत्र किस चीज़ का बना होता है? डीएनए का बना होता है कि डीएनए तथा आरएनए दोनों का बना होता है कि डीएनए तथा प्रोटीन एवं आरएनए का बना होता है कि इनमें से कोई नहीं? तो बताइए सैंतीस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा आप लोग कि गुणसूत्र जो होता है वह डीएनए, प्रोटीन्स और आरएनए तीनों का मिश्रण होता है।
डीएनए, आरएनए और प्रोटीन तीनों का बना होता है गुणसूत्र। चलिए अड़तीस नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे कि कोशिका में अनुवांशिक पदार्थ होता है। बताइए कोशिका में अनुवांशिक पदार्थ कौन सा होता है? ऑप्शन ए है कि डीएनए होता है, कि बी है गुणसूत्र होता है, कि सी है जीन होता है, कि डी है हरित लवक होता है। तो बताइए अड़तीस का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा क्वेश्चन नंबर अड़तीस का ए ऑप्शन सही होगा कि कोशिका में अनुवांशिकी जो पदार्थ होता है वह डीएनए होता है। डीएनए के द्वारा ही अनुवांशिक पदार्थ एक दूसरे से जाता है, जैसे एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में जाता है। आप लोग सुने भी होंगे कि उसका डीएनए टेस्ट कराओ, तो डीएनए से ही अनुवांशिकी पदार्थ होता है जो कि कोशिका में होता है। कोशिका में अनुवांशिकी पदार्थ डीएनए में होता है। चलिए उनचालीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन स्थलीय परितंत्र नहीं है? उनचालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन स्थलीय परितंत्र नहीं है? ऑप्शन है जंगल, बी है एक्वेरियम, सी है घास के मैदान और डी है मरुस्थल। चलिए उनचालीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा बताइए। निम्नलिखित में से कौन स्थलीय परितंत्र नहीं है? तो उनचालीस का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, एक्वेरियम। निम्नलिखित में से कौन स्थलीय परितंत्र नहीं है? तो एक्वेरियम। चलिए चालीस नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे जो कि सबसे लास्ट क्वेश्चन है कि सीएफसी होता है। सीएफसी कहने का मतलब क्या होता है, इसका पूरा नाम क्या है? ऑप्शन ए है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, कि बी नंबर ऑप्शन है कार्बन फ्लोरोकार्बन, कि सी है कार्बन फ्लोरोकार्बन, कि डी है कार्बन फ्लोरोकार्बन। यहाँ पर तीन ऑप्शन एक ही हो गया है। तो बताइए सीएफसी का पूरा नाम क्या होता है? तो ध्यान रखिएगा सीएफसी का पूरा नाम होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जो कि सबसे जहरीला गैस होता है। ठीक है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन सीएफसी। ठीक है, तो 40 का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। तो चलिए कुल यही 40 क्वेश्चन था जो कि इस मॉडल सेट में देखना था और यह सभी क्वेश्चन एग्जाम के व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। आप लोग एक एक क्वेश्चन को ध्यान से याद कर लीजिएगा। तो चलिए हम आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के बीच शेयर करिए और जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए हैं वह चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आगे के भी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए फिर मिलेंगे हम आपसे अगले वीडियो में इसी प्रकार के वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।